बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, आई होप आप लोग खैरियत से होंगे। तो आज हम अपने नेक्स्ट लेक्चर की तरफ चलते हैं। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने वेक्टर प्रोडक्ट को डिस्कस किया था कि बेसिकली वेक्टर प्रोडक्ट क्या होता है। तो उसमें दो वेक्टर जब मल्टीप्लाई होते हैं और उनकी रिजल्टेंट क्वांटिटी भी वेक्टर क्वांटिटी होती है, तो ऐसे प्रोडक्ट को हम कह देते हैं वेक्टर प्रोडक्ट। और वेक्टर प्रोडक्ट को डिनोट कैसे करते हैं, उनके दरमियान क्रॉस लगाते हैं, तो इसलिए हम इसको क्रॉस प्रोडक्ट भी कहते हैं। इसको हम अगर ए और बी वेक्टर में वेक्टर प्रोडक्ट है तो हम उसको लिखते हैं ए क्रॉस बी। अच्छा जी, फिर इंपॉर्टेंट चीज़ हमने इसमें ये देखी थी कि वेक्टर प्रोडक्ट में हमारे पास जो अफेक्टिव कंपोनेंट होगा वो हमेशा साइन थीटा होगा। तो फिर हमारे पास का फार्मूला जो बना था वो A cross B is equal to A B sine of theta बना था। और क्योंकि ये वेक्टर प्रोडक्ट है तो इसमें मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी ज़रूरत होती है। तो हमने देखी थी कि इसकी डायरेक्शन हमेशा हम किस तरह से ड्रॉ करते हैं, राइट हैंड रूल से हम इसकी डायरेक्शन को फाइंड करते हैं, जो कि एक परपेंडिकुलर की सूरत में आती है। राइट हैंड रूल जब हम अप्लाई करते हैं तो हमारा जो थंब होता है वो बिल्कुल स्ट्रेट होता है, तो वो एक परपेंडिकुलर की तरह होता है उस ए और बी वेक्टर पे। तो वो हमारे पास जो परपेंडिकुलर है, जिसको हम नॉर्मल भी कहते हैं, उसका यूनिट वेक्टर हमने एक डिफ़ाइन किया हुआ है, उसे हम एन कैप कहते हैं। तो फिर कंप्लीट फार्मूला हमारे पास बना था A cross B is equal to A B sine of theta N cap. N cap direction को शो कर रहा था और A B sine of theta हमारे पास मैग्नीट्यूड को शो कर रहा था। फिर हमने इसकी करैक्टरिस्टिक भी कल के लेक्चर में स्टार्ट की थी और फर्स्ट करैक्टरिस्टिक हमने देखी थी जिसमें हमें पता चला था कि वेक्टर प्रोडक्ट या क्रॉस प्रोडक्ट कम्यूटेटिव नहीं होता, क्योंकि जब हम ए क्रॉस बी फाइंड करते हैं और बी क्रॉस ए फाइंड करते हैं तो दोनों के रिजल्टेंट की डायरेक्शन अपोजिट हो जाती है। एक में ए क्रॉस बी अगर सी वेक्टर के इक्वल आता है तो B cross A minus C के इक्वल आता है। दैट्स वाई ये जो हमारे पास वेक्टर प्रोडक्ट है ये कम्यूटेटिव नहीं होता, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी होल्ड नहीं करती इसके ऊपर। अब हम इसके नेक्स्ट करैक्टरिस्टिक्स की तरफ चलते हैं। इसकी करैक्टरिस्टिक्स सेम वैसे जैसे हमने स्केलर प्रोडक्ट में देखी थी, पैरेलल वेक्टर्स के लिए जिनमें थीटा ज़ीरो था, एंटी पैरेलल के लिए जिनमें थीटा 180 था और परपेंडिकुलर वेक्टर्स के लिए जिनमें थीटा 90 था, वो ही सारे स्टेप्स अब हम इधर भी करेंगे क्रॉस प्रोडक्ट के लिए और देखेंगे कि यहाँ पे रिजल्टेंट क्या होगा। और जैसे हमने वहाँ पे यूनिट वेक्टर्स को साथ साथ चलाया था, यहाँ पे भी हम यूनिट वेक्टर्स को साथ साथ चलाएंगे।
अच्छा जी, सेकंड प्रॉपर्टी की तरफ चलते हैं। सेकंड प्रॉपर्टी में वो कहता है कि अगर हमारे पास दो वेक्टर्स हों और वो परपेंडिकुलर हों, मतलब उनके दरमियान थीटा 90 हो, तो उनका वेक्टर प्रोडक्ट क्या आएगा। तो जैसा कि हमें पता है कि साइन जो है वो साइन ज़ीरो की वैल्यू, ये अब तीनों वैल्यूज़ ये भी आपको याद होनी चाहिए। साइन ज़ीरो ज़ीरो होता है, साइन नाइन्टी वन के इक्वल होता है और साइन वन एटी फिर से ज़ीरो होता है। तो ये आपको याद होना चाहिए कि साइन 90 पे वैल्यू मैक्सिमम होती है। और यहाँ पे आपको ये भी अंदाज़ा हो जाएगा कि साइन और कॉस जो है वो काफ़ी हद तक एक दूसरे के अपोजिट हैं। साइन ज़ीरो जब होता है तो ये ज़ीरो होता है, बट कॉस ज़ीरो वन होता है जो कि उसकी मैक्सिमम वैल्यू है। फिर साइन 90 जो है ये वन हो जाता है जो कि साइन की मैक्सिमम वैल्यू है, बट कॉस 90 ज़ीरो था। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, याद होनी चाहिए। तो उसने वैल्यूज़ पुट की हैं, ज़रा इसको देखते हैं। अब फार्मूला हमारे पास है A cross B is equal to A B sine of theta n cap. तो अब इसमें जब हम थीटा 90 पुट करेंगे तो हमारे पास साइन 90 हो जाएगा A B sine 90 n cap. तो साइन 91 के इक्वल होता है, तो उसकी जगह उसकी वैल्यू पुट की तो हमारे पास आंसर आ गया A cross B is equal to A B n cap. तो ये मैक्सिमम वैल्यू होती है क्रॉस प्रोडक्ट की। नेक्स्ट साथ साथ अब हम यूनिट वेक्टर्स को चलाएंगे। यूनिट वेक्टर्स को चलाने का फ़ायदा हमें लास्ट टाइम भी क्या हुआ था, आपको याद होगा, जो सिक्स नंबर वाली प्रॉपर्टी थी स्केलर प्रोडक्ट में, तो उस प्रॉपर्टी के अंदर हमें वो जब I dot I, I dot J, J dot J हो गया था, तो तब हमें उस करेक्टरिस्टिक्स ने बहुत फ़ायदा दिया था, जिसमें हमने साथ साथ यूनिट वेक्टर्स को पढ़ा था। क्रॉस प्रोडक्ट में भी हम साथ साथ यूनिट वेक्टर को पढ़ेंगे, इसमें भी वही वाली हमारे पास मल्टीप्लिकेशन वाली जो एक करेक्टरिस्टिक है वो आगे आनी है। तो जी इसमें अब वो कहता है कि let's suppose हमारे पास अब दो वेक्टर हैं आई और जे, क्योंकि ये भी परपेंडिकुलर वेक्टर्स हैं, आई कैप, जे कैप और के कैप तीनों में 90 का एंगल बन रहा होता है, तीनों एक दूसरे एक दूसरे पे परपेंडिकुलर होते हैं। तो आई क्रॉस जे जो है वो is equal to हो गया आई जे साइन 90। अच्छा, अब यहाँ पे एक सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ आपने जो नोट करनी है वो ये करनी है कि नॉर्मली हम A cross B is equal to A B sine theta n cap लगाते हैं, जो यूनिट वेक्टर लगाते हैं वो एन कैप लगाते हैं, जो कि नॉर्मल होता है ए वेक्टर और बी वेक्टर पे 90 के एंगल पे वो नॉर्मल जो होता है वो एन कैप उनकी डायरेक्शन होती है। लेकिन जब हम यूनिट वेक्टर की बात करते हैं तो आप देख रहे होंगे आई क्रॉस जे की जब बात आई तो हमने यूनिट वेक्टर एन कैप नहीं लगाया, हमने के कैप लगाया।
तो इसकी रीज़न आपने इंतहाई गौर से सुननी है। देखें आई और जे इन दोनों पे जब आप परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे 90 के एंगल पे, तो ज़ाहिर बात है वो तीसरा एक्सिस आ जाएगा जो कि हमारे पास जेड एक्सिस पे, जिस पे के कैप हमने कहा था। आई और जे पे जब आप परपेंडिकुलर ड्रॉ करोगे तो वो के कैप ही आएगा। सेम इसी तरह से जब आप जे कैप और के कैप पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करोगे तो वो आई कैप आ जाएगा, क्योंकि ये तीनों जो यूनिट वेक्टर्स हैं ये एक दूसरे पे परपेंडिकुलर हैं। I I cap, J cap, K cap, तीनों का एंगल 90 बनता है आपस में। तो किसी भी दो पे तीसरे को देखेंगे तो वो उन तीनों पे परपेंडिकुलर ही होगा और वो वही नॉर्मल ही होगा। तो यहाँ पे एन कैप लिखने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे हमारे पास पहले से ही हमने नाम रखे हुए हैं कि आई और जे पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करो तो वो के कैप है, जे और के पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करो तो वो आई कैप है, के और आई कैप पे अगर परपेंडिकुलर ड्रॉ करो तो वो जे कैप है। ठीक हो गया। तो ये फार्मूला जो इन्होंने लिखा है आई क्रॉस जे जो है is equal to I J sine ninety और आगे क्या आ गया, के कैप आ गया। तो I think आपको ये बात समझ में आ गई होगी। अच्छा जी, अब क्योंकि साइन नाइन्टी वन होता है और आई की मैग्नीट्यूड भी वन होती है, जे की मैग्नीट्यूड भी वन होती है, तो I cross J is equal to हो गया के कैप के इक्वल आ गया। बाकी तीनों वैल्यूज़ वन वन है वो पुट कर दी हैं। तो I cross J is equal to K cap है। इसी तरह से सिमिलरली नीचे देखें, अगर हम जे क्रॉस के फाइंड करते तो वो आई कैप के इक्वल आ जाता, अगर हम के क्रॉस आई फाइंड करते तो वो जे के इक्वल आ जाता। ठीक हो गया। अब अगर हम इनकी डायरेक्शन रिवर्स कर दें, जैसे हमने आई क्रॉस जे किया तो के कैप आया, अगर हम जे क्रॉस आई कर देंगे तो ऑब्वियसली हमारे पास डायरेक्शन जो है वो क्या हो जाएगी, वो अपोजिट हो जाएगी, जो इसके सामने हमने लिखा हुआ है जे क्रॉस आई जो है वो is equal to है माइनस के के। अब यहाँ पे वेक्टर प्रोडक्ट में मल्टीप्लाइकेशन में भी आपने बहुत ख्याल रखना है कि क्या वो आई क्रॉस जे है या जे क्रॉस आई है। दोनों सूरतों में जो आंसर आएगा उसमें नेगेटिव साइन का फ़र्क होगा। आई क्रॉस जे के के equal, J cross I minus K के इक्वल। सेम इसी तरह से बाकी तीनों भी लिखे हुए हैं, तो इनका आपने ख़ास ख्याल रखना है। उसके बाद नेक्स्ट प्रॉपर्टी की तरफ चलते हैं। अब नेक्स्ट में वो कहता है कि let's suppose अगर हमारे पास दो वेक्टर्स पैरेलल हों या एंटी पैरेलल हों तो ऐसी सिचुएशन में हम कैसे क्रॉस प्रोडक्ट फाइंड करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं पैरेलल वेक्टर्स के लिए फार्मूला वही है, A cross B is equal to A B sine theta n cap.
तो इसमें अच्छा ये एक करेक्शन कर लें डियर स्टूडेंट्स, इंतहाई कंसंट्रेशन से ये मेरी बात सुने, ये एक यहाँ पे गलती है, हेल्पिंग बुक्स में कुछ गलतियाँ हो जाती हैं। तो अब आप देखें कि उसने लिखा है A cross B is equal to A B sine of theta, बस ये कंप्लीट नहीं है, इसके सामने एन कैप लिखना पड़ेगा तब ये कंप्लीट होगा। तो आप इसमें A cross B is equal to A B sine of theta n cap आगे लिख दें, ठीक है, तो तब ये फार्मूला कंप्लीट होगा। ये वो, वो यहाँ पे एक टाइपिंग मिस्टेक है। अच्छा जी, उसके बाद देखें पैरेलल वेक्टर्स में मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था क्योंकि उनकी डायरेक्शन सेम होती है, वो मिलते नहीं हैं किसी पॉइंट पे, तो उनमें एंगल बनना पॉसिबल ही नहीं है। और जब एंगल बनना पॉसिबल ही नहीं है तो हम उसमें कंसीडर करते हैं कि उसका थीटा ज़ीरो है। तो पैरेलल वेक्टर्स में थीटा ज़ीरो पुट कर दिया, A cross B is equal to A B sine of zero n cap, और आपको पता है कि साइन ज़ीरो जो होता है वो ज़ीरो होता है, तो that's why इसका जो आंसर आएगा वो ज़ीरो आएगा। तो अब क्योंकि ये वेक्टर है तो हम ज़ीरो तो नहीं लिख सकते, तो ए क्रॉस बी को हमने क्या लिख दिया है, नल वेक्टर लिख दिया है। फिर इसी तरह से हम एंटी पैरेलल वेक्टर्स की तरफ जाएंगे। एंटी पैरेलल वेक्टर में भी हम डिस्कस कर चुके हैं थीटा 180 होता है, तो 180 जब पुट करेंगे साइन 180 भी ज़ीरो होता है, तो इसमें भी आंसर जो हमारे पास ए क्रॉस बी का आएगा वो ज़ीरो के इक्वल आएगा, मतलब कि नल वेक्टर आ जाएगा। अच्छा जी, अब ये तो हो गए हमारे पास जनरल वेक्टर्स ए क्रॉस ए और बी। अगर हम यूनिट वेक्टर्स को देखें, जैसे हमारे पास आई क्रॉस आई देखें, जे क्रॉस जे देखें या के क्रॉस के देखें, तो वो भी आंसर हमारे पास ज़ीरो ही आएगा। क्यों? क्योंकि आई और आई दोनों पैरेलल वेक्टर्स हैं, थीटा ज़ीरो होगा तो आंसर ज़ीरो आ जाएगा वेक्टर प्रोडक्ट के लिए। तो यहाँ पे आंसर हमारे पास नल वेक्टर आ गया। नीचे आपको लास्ट लाइन में नज़र आ रहा है I cross I is equal to J cross J is equal to K cross K equal to zero, null vector आ गया जी। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास प्रॉपर्टी जो है सेल्फ प्रोडक्ट की, तो इसमें अगर हम एक ए वेक्टर को ए वेक्टर के साथ उसका क्रॉस प्रोडक्ट लेंगे तो ज़ाहिर बात है वो भी पैरेलल वेक्टर्स ही बन जाएंगे। तो पैरेलल वेक्टर्स में थीटा जो है वो ज़ीरो होता है, तो वो थीटा ज़ीरो पुट करेंगे तो ए क्रॉस ए भी ज़ीरो ही आ जाएगा, नल वेक्टर आ जाएगा। तो उसमें फिर हमने इसको नल वेक्टर लिख दिया। अब चलते हैं जी फिफ्थ प्रॉपर्टी में। ये सेम वही है जैसे हमारे पास डॉट प्रोडक्ट में थी, मल्टीप्लिकेशन सेम वैसे करनी है जैसे वहाँ पे की थी, लेकिन यहाँ पे आपने ख्याल क्या करना है, यहाँ पे अब ख्याल करना है यूनिट वेक्टर्स में आपने देखना है कि आपने आई क्रॉस जे की वैल्यू पुट करनी है या जे क्रॉस आई की वैल्यू पुट करनी है। सेम इस तरह से के क्रॉस आई देखना है या आई क्रॉस के देखना है, तो उससे फिर आपको साइंस में डिफरेंस आ जाएगा। फिर कहीं पे नेगेटिव आएगा, कहीं पे पॉजिटिव। जैसे कि आपको ये नज़र आ रहा होगा, ये कहीं पे ब्रैकेट में के कैप नज़र आ रहा है आपको, कहीं पे ब्रैकेट में माइनस के कैप नज़र आ रहा है। इसी तरह से कहीं पे आई कैप नज़र आ रहा है तो कहीं पे माइनस आई कैप नज़र आ रहा है। तो ये नेगेटिव साइन आपके पास आ जाएंगे जब आप इंतहाई गौर से इनको, इनकी वैल्यूज़ पुट करेंगे। तो ये आप लोगों का टास्क है, ये आप लोगों ने करने हैं। लास्ट लेक्चर में भी मैंने कहा था और कुछ स्टूडेंट्स जो थे उनकी मैं तारीफ़ करना चाहूँगा कि उन्होंने अपना टास्क कंप्लीट करके मुझे सेंड किया, वो मैंने चेक किया है। तो काइंडली सारे स्टूडेंट्स जो हैं ये इस टास्क को करें मल्टीप्लिकेशन करके और मुझे सेंड करना है आप लोगों ने। और उसमें जिसे कहते हैं कि डॉट प्रोडक्ट वाला भी मल्टीप्लिकेशन आप लोगों ने अपने हाथ से ख़ुद करना है और ये भी <clears throat> तभी आपको ये क्लियर होगा। सिर्फ देखने से ये आपको समझ नहीं आएगा, आपको ख़ुद इसको सॉल्व करना पड़ेगा। और मल्टीप्लिकेशन का तरीका इसमें सिंपल ही है, वो मैंने लास्ट लेक्चर में आपको बताया था कि पहली ब्रैकेट में जो फर्स्ट वैल्यू है उसको दूसरी ब्रैकेट के तीनों वैल्यू से मल्टीप्लाई करके लिख देना है। फिर पहली ब्रैकेट की सेकंड वैल्यू को अगली ब्रैकेट की तीनों वैल्यू से मल्टीप्लाई करना है। इस तरह से आपने मल्टीप्लाई करके और ये लिख देने हैं। अच्छा जी, लेकिन वेक्टर प्रोडक्ट में ये मल्टीप्लिकेशन का एक तरीका तो ये आ गया जो हमने लास्ट स्केलर प्रोडक्ट में भी देखा था। इसका एक और तरीका भी है, क्योंकि आप लोगों ने मैथ्स में मैट्रिक्स पढ़ा हुआ है तो मैट्रिक्स का आप डिटर्मिनेंट फाइंड करते हैं। आपको याद होगा डिटर्मिनेंट में फर्स्ट पहले आई जो जिसे कहते हैं कि फर्स्ट डिजिट होता है उसकी रो उसकी कॉलम को छोड़ के बाकियों को क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं। तो इस तरीके से भी डिटर्मिनेंट से भी आप ये जो आंसर निकालेंगे वो सेम वही निकलेगा जो ऊपर वाले तरीके से आपके पास आंसर आया है। लेकिन ये डिटर्मिनेंट वाला तरीका ऑनलाइन बताना थोड़ा सा इसमें मुश्किल हो जाएगा। तो जैसे ही इंशाअल्लाह कॉलेजेस ओपन होंगे तो मैं ये आप लोगों को वाइट बोर्ड पे ये तरीका भी करके दिखाऊंगा। ये तरीका ज़्यादा आसान और ज़्यादा जो है वो यूज़ किया जाता है मैट्रिक्स वाला। बाकी आप दोनों में से कोई भी तरीका अडॉप्ट कर सकते हैं जो आपको बेहतर लगे। तो लास्ट प्रॉपर्टी की तरफ चलते हैं। लास्ट प्रॉपर्टी में वो कहता है कि क्रॉस प्रोडक्ट जो है इस ये इक्वल होता है एरिया ऑफ पैरेललोग्राम के। The magnitude of vector product is equal to the area of parallelogram. तो एरिया ऑफ पैरेललोग्राम के इक्वल होगा, वो कैसे होता है? बहुत सिंपल है। एरिया ऑफ पैरेललोग्राम इक्वल होता है length multiply by height. Height को एल्टीट्यूड भी कहते हैं। लेंथ मल्टीप्लाई बाय हाइट, जैसे आप उस रेक्टेंगल का एरिया करते हैं जिसमें लेंथ इंटू विड्थ होता है, <clears throat> सेम इसी तरह से एरिया ऑफ पैरेललोग्राम जो होता है वो लेंथ इनटू हाइट होता है, अल्टीट्यूड भी हाइट को कहते हैं। तो अब आपको नज़र आ रहा होगा ये A B A cross B equal to है A B sine theta n cap. तो इसको हम अगर हम इसकी मैग्नीट्यूड देखें, क्योंकि हमने एरिया के लिए मैग्नीट्यूड चाहिए, एरिया की डायरेक्शन तो नहीं होती। जैसे आपको कोई भी कहता है कि मेरा एक कनाल का प्लॉट है तो उसको डायरेक्शन तो नहीं देनी पड़ती कि एक कनाल शुमाल की तरफ, एक कनाल जनूब की तरफ। तो एरिया एक स्केलर क्वांटिटी है, तो वो कहता है कि ये सरफेस एरिया की बात होती है, सरफेस एरिया जो है वो स्केलर क्वांटिटी होती है। अच्छा, तो इसमें अब वो कहता है कि अगर हम ए क्रॉस बी की मैग्नीट्यूड को देखें तो वो इक्वल टू होती है A B sine of theta. अब A B sine of theta में उसने ए और साथ बी साइन थीटा को ब्रैकेट में लिख दिया है। अब आपने ये देखना है कि A cross B equal to है A into B sine of theta. और इस साथ डायग्राम में अगर आप गौर से देखें, एक बी वेक्टर है जिसका उसने एक कंपोनेंट ड्रॉ किया है बी साइन थीटा, और नीचे एक वेक्टर है ओ से आर तक वो ए वेक्टर है। पी से लेके एस तक जो है वो बी साइन थीटा है, ओ से आर तक जो है वो वेक्टर ए है। तो अब इसमें जो जिसे कहते हैं कि बी साइन थीटा की जगह पे पी एस लिखा जा सकता है और ए वेक्टर की जगह ओ आर लिखा जा सकता है। मैं एक दफ़ा रिपीट कर रहा हूँ, इसको गौर से देखें कि क्या हम पी एस जो है ये लिख सकते हैं बी साइन थीटा की जगह पे, और क्या हम ए वेक्टर की जगह पे ओ से आर तक लिख सकते हैं, तो हम लिख सकते हैं। ये उसने यही किया कि ए की जगह पे नीचे ओ आर लिख दिया और बी साइन थीटा की जगह नीचे पी एस लिख दिया। ओ आर जो है वो इसकी लेंथ है बेसिकली अगर आप देखें, और पी एस जो है वो इसकी अल्टीट्यूड या हाइट है। अल्टीट्यूड हाइट को कहते हैं, आप यहाँ हाइट भी लिख सकते हैं। तो ये आपके पास लेंथ इंटू हाइट जो है ये एरिया ऑफ पैरेललोग्राम है। तो इससे ये साबित हुआ कि ए क्रॉस बी की अगर हम मैग्नीट्यूड लें तो वो एरिया ऑफ पैरेललोग्राम के इक्वल आती है। ये बात ज़हन में रखनी है, ए क्रॉस बी की मैग्नीट्यूड अगर हम लें तो वो किसके इक्वल आती है, वो एरिया ऑफ पैरेललोग्राम के इक्वल आती है। तभी हमने एन कैप हटा दिया क्योंकि हम सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात कर रहे हैं, एन कैप तो डायरेक्शन के लिए होता है। तो ये थी करेक्टरिस्टिक। डियर स्टूडेंट्स, ये दोनों टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट हैं, स्केलर प्रोडक्ट भी और वेक्टर प्रोडक्ट भी। इन दोनों को आपने अच्छे से प्रॉपर तरीके से इनको याद करना है और इनको डिफ्रेंशिएट करना है। दोनों में आपस में डिफ्रेंसिएशन होनी चाहिए कि स्केलर प्रोडक्ट में प्रोडक्ट क्या है, वेक्टर प्रोडक्ट में प्रोडक्ट क्या है, वहाँ पे इफेक्टिव कंपोनेंट क्या है, यहाँ पे इफेक्टिव कंपोनेंट क्या है, वहाँ पे पैरेलल वेक्टर्स का आंसर क्या आता है, यहाँ पे पैरेलल वेक्टर्स का आंसर क्या आता है, वहाँ पे परपेंडिकुलर वेक्टर का आंसर क्या आता है, यहाँ पे परपेंडिकुलर वेक्टर का आंसर क्या आता है। तो ये सारी चीज़ें आपने इनको डिफ्रेंशिएट करके करनी है कि आपको पता होना चाहिए कि दोनों में आंसर क्या क्या आ रहे हैं। तो इस तरह से जब आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो फिर आपको लिखने में आसानी होगी और आपको ये मिक्स नहीं होंगे आपस में। आज का लेक्चर यहीं तक है। Thank you, अल्लाह हाफिज़।